नमस्कार दोस्तों, आपके उज्जवल भविष्य के लिए आपके अपने JEE CLASSES Meerut परिवार में मैं डॉक्टर अंकित भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे और अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, आज आपके लिए बहुत हर्ष का विषय है क्योंकि JEE CLASSES Meerut परिवार ने यहां पर आपके लिए Polytechnic First Semester के जो Applied Chemistry है उसके Syllabus को स्टार्ट कर दिया है। और आज इस वीडियो को बनाने का हमारा मकसद, मकसद जो है वो यही है कि आज यहां पर आप Syllabus के रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन गेन कर सके, क्योंकि बच्चों जब भी कोई सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं या स्पेसिफिकली किसी सब्जेक्ट पर आप कमांड करना चाहते हैं तो सबसे जरूरी बात यह है कि आप उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो Syllabus है उसका आपको पूरा पूरा ज्ञान होना चाहिए, ताकि आपको पता हो कि आपको कौन-कौन से चैप्टर्स यहां पर पढ़ने हैं और किस चैप्टर्स में क्या-क्या टॉपिक्स आपको यहां पर स्टडी करने हैं जिनसे आप पॉलिटेक्निक में अच्छी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो बच्चों यहां पर अगर मैं बात करूं तो JEE CLASSES Meerut परिवार का एक टैगलाइन आपको पता है कि JEE CLASSES परिवार ने ठाना है और एक-एक बच्चे को जो भी JEE CLASSES परिवार के साथ पॉलिटेक्निक का बच्चा जुड़ा हुआ है उसको पॉलिटेक्निक की परीक्षाओं में सफल कराना है। तो बच्चों यहां पर अगर मैं Syllabus के रिगार्डिंग बात करूं तो देखिए Syllabus में यहां पर आपके सामने लिखा है atomic structure, periodic table and chemical bonding. मतलब जो फर्स्ट चैप्टर यहां पर यूपीबीटी के Syllabus में है वो उस चैप्टर का नाम है एटॉमिक स्ट्रक्चर, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज या पीरियोडिक टेबल या केमिकल बॉन्डिंग, मतलब परमाणु संरचना, आवर्त सारणी एवं रासायनिक बंध। इस चैप्टर में बच्चों हमें यहाँ क्या पढ़ना होता है, बेसिकली एटम या परमाणु कहां से बने हैं, इनसे डिवाइड होकर आगे क्या बनता है, हुंड का रूल, आ, पाउली का रूल और कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया जाता है, साथ-साथ कौन से एलिमेंट को कौन सी आवर्त सारणी में किस पोजीशन पर रखा गया है, उनके घटने या बढ़ने से क्या फर्क पड़ता है। और इसके साथ-साथ यहां पर हम सभी तरीके के बॉन्ड, चाहे वो आयनिक बंध हैं या वो सहसंयोजक बंध हैं या फिर इसके अलावा वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड हैं या कोवलेंट बॉन्ड हैं, उन सारे बॉन्डों के बारे में हम स्टडी करते हैं। किसी भी कंपाउंड के स्ट्रक्चर बनाना, उसकी हाइब्रिडाइजेशन निकालना मतलब संकरण निकालना, और सब कुछ इस चैप्टर के अंदर आ जाता है। अगर मैं ये कहूं कि ये छह चैप्टर्स जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं उनमें से 30% का तो ये अकेला ही चैप्टर है, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ये आपके Applied Chemistry का अगर मैं बात करूं फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चों के लिए तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर बन जाता है, क्योंकि एक्चुअल में तो ये तीन चैप्टर हैं, इनको कंबाइन कर कर आपका एक चैप्टर बना दिया गया है। पूरी जनरल केमिस्ट्री इस चैप्टर में जुड़ी हुई है। ये बहुत क्रूशियल चैप्टर है, बहुत मेहनत करके आपको इसको सीखना पड़ेगा। हाँ, अगर आपने ये चैप्टर अच्छे से रीड कर लिया और सीख लिया तो बाकी के पांच चैप्टर आपके लिए बड़े कन्वीनियंट और ईजियर हो जाने वाले हैं। अगले चैप्टर की तरफ अगर हम बात करें तो नेक्स्ट चैप्टर आपकी स्क्रीन पर है जिसका नाम है फ्यूल एंड लुब्रिकेंट्स। यहां पर आपको फ्यूल और लुब्रिकेंट्स, ईंधन एवं स्नेहक के बारे में यहां पर पढ़ना है कि भाई ठोस ईंधन क्या है, द्रव ईंधन क्या है, लिक्विड ईंधन क्या है और लुब्रिकेंट क्या है। मतलब जैसे ग्रीस होता है, तेल होते हैं, जो मशीन के जो ऑर्गन्स हैं, मतलब जो मशीन के इंस्ट्रूमेंट है, उनको ज़्यादा स्पीड अप से चला सकते हैं। ये चैप्टर्स में आपको पढ़ना पड़ेगा। इजी चैप्टर है, ज़्यादा थ्योरेटिकल चैप्टर है, लेकिन बहुत कन्वीनियंट पढ़ेंगे, अच्छा मजा आने वाला है इस चैप्टर में भी। अगले चैप्टर की तरफ मूव करें तो नंबर थर्ड चैप्टर है वाटर ट्रीटमेंट। यहां पर आपको पढ़ना है कि भाई सॉफ्ट वाटर किसे कहते हैं, हार्ड वाटर किसे कहते हैं, कैसे आप किसी वाटर को सॉफ्ट में कन्वर्ट कर देंगे अगर वो हार्ड वाटर है, और सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एसटीपी, गंदे पानी को दोबारा से साफ करने के प्रोसीजर को एसटीपी बोला जाता है और उसे दोबारा से पीने योग्य बजाने, बनाने वाले प्रोसीजर को एसटीपी बोलते हैं। इसके साथ साथ यहीं पर आप बीओडी और सीओडी की वैल्यू का भी पता लगाएंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बायोमैग्निफिकेशन या जैव आवर्धन भी आपको यहां पर पढ़ना है, इंपॉर्टेंट हेडिंग है, क्वेश्चंस आते हैं। अगर मैं चौथे नंबर चैप्टर की तरफ मूव करूं तो चौथा नंबर चैप्टर आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है। इसे आप फिजिकल केमिस्ट्री भी बोल सकते हैं। यहां पर कैलकुले-, कैलकुलेशन से बेस्ड होकर न्यूमेरिकल्स आते हैं, ईएमएफ निकालने का आता है, गैल्वेनिक सेल्स वगैरह आती हैं, तो यहाँ सेल से रिलेटेड स्ट्रक्चर आता है। यहीं पर आप oxidation number, reduction number, redox reaction, है ना, अपचयन, ऑक्सीकरण, ये सारी चीजें भी सीखेंगे। ये एक अच्छा चैप्टर है, थोड़ा न्यूमेरिकल पोर्शन वाला है, तो जिन बच्चों का फिजिक्स स्ट्रांग है उनको इस चैप्टर में बड़ा मजा आने वाला है, जिनका वीक है वो भी परेशान ना हो, अंकित सर कराएंगे आपको, बिल्कुल निराश होने की जरूरत नहीं है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। अगले चैप्टर की तरफ मूव करें, चार चैप्टर यहां पर अपने कंप्लीट हो चुके हैं। अगर मैं अगले चैप्टर की तरफ मूव करूं तो नेक्स्ट चैप्टर है आपका organic compound, polymer and plastic. ये बच्चों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट है, मतलब कार्बनिक यौगिक, अगर हम इसकी बात करें, कार्बनिक यौगिक, पॉलीमर मतलब बहुलक और प्लास्टिक, है ना। तो यहां पर आप आइसोमेरिज्म सीखेंगे, आईयूपीएसी नाम लिखना सीखेंगे सभी कंपाउंड का। इसके जो पॉलीमर हैं जैसे पॉलीथीन हो गया, और इसके साथ साथ अगर पीवीसी की बात करूं पॉलीविनाइल क्लोराइड हो गया, है ना, तो ये सारे आपको यहां पर पढ़ने हैं। इसके साथ साथ यहां पर नायलॉन हो गया, टेरिकोट हो गया, ये सारे आपको कंपाउंड यहाँ पर स्पेसिफिकली पढ़ने हैं। इसके साथ साथ दोनों तरीके की प्लास्टिक, है ना, थर्मोप्लास्टिक या थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ये सभी तरीके के प्लास्टिक पढ़ेंगे, उनके टाइप्स पढ़ेंगे। इस पे बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा मार्क्स ओरिएंटेड चैप्टर है, इससे भी काफ़ी पूछा जाता है Polytechnic First Semester में। तो ये चैप्टर भी हम अपने आप को बहुत अच्छे से पढ़ना है। अगर छह चैप्टरों की बात करूं तो इसे सेकंड रैंक पे रखूंगा। फर्स्ट चैप्टर और फिफ्थ चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्यादातर मेजर पेपर इन दो चैप्टर से बनता है, इनको छोड़ने का चांस ही नहीं बनता, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें, मतलब अगले चैप्टर की तरफ मूव करें तो अगला चैप्टर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, कोरोजन एंड इट्स कंट्रोल, मतलब संरक्षण एवं उसका नियंत्रण। किसी मेटल की अगर हम बात करें, अगर स्पेसिफिकली आयरन मेटल की बात करें तो ऑक्सीजन के ऑक्साइड की वजह से कभी-कभी जंग लग जाता है उनके ऊपर, तो उसको कैसे आप जंग नहीं लगने देंगे, इसके कौन-कौन से मेथड है, क्यों जंग लगने से बचाना चाहिए, कौन-कौन से तरीके हैं, क्या-क्या एप्लीकेशंस हैं, वो सारे यहाँ पर आपको पढ़ने हैं। तो संरक्षण एवं उनका कंट्रोल, मतलब यहाँ पर अगर हम बात करें तो वो एक चैप्टर बन जाता है। इस तरीके से आप Polytechnic First Semester के छह के छह चैप्टर्स का मैंने आपको एक ब्रीफ आइडिया दिया है जो हमें स्पेसिफिकली पढ़ना है। अब हम कल की जो क्लास होगी बच्चों, वहां से केमिस्ट्री को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बेसिक ऑफ केमिस्ट्री सिखाऊंगा, वहां पर एक से लेकर बीस तक एटॉमिक नंबर, उनके सिंबल, उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डील करेंगे। फिर आगे जाकर एटॉमिक स्ट्रक्चर के जो चैप्टर है फर्स्ट चैप्टर, उसका एक पार्ट हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो आशा करता हूं कि आपको स्पेसिफिकली ये समझ आ गया होगा कि भाई किस तरीके से आपका Syllabus यहां पर हमने डिवाइडेड किया है और किस-किस तरीके से आपको Applied Chemistry में अच्छा परफॉर्मेंस करना है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये है कि कैसे आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। उसको ज्वाइन करने के लिए आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आपको क्या करना है भाई, आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है और वहां पर जाकर टाइप करना है JE CLASSES Meerut, और आपको हमारा ऑफिशियल जो ऐप है उसका लोगो यहां पर दिख जाएगा। आप उसको डाउनलोड करेंगे तो हमारा जो ऑफिशियल ऐप है JE CLASSES Meerut वो आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा और फिर सभी तरीके की क्लासेस, सभी तरीके के PDF क्लासेस के नोट्स, स्पेसिफिक टेस्ट पेपर्स और जितने भी डाउट सेशंस वगैरह हैं वो सब आपको वहीं पर मिलने वाले हैं। तो जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ-साथ हमारे ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें, क्योंकि मैं दोबारा से बता दूं सभी तरीके की क्लासेस सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप पर ही मिलेंगी। सो दैट्स वाई ऐप करना डाउनलोड बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। आज की क्लास को यहीं पर फाइनलाइज करते हैं, कल दोबारा से मुलाकात होगी शानदार सी क्लास का आगाज करने के लिए। तो मेहनत करते रहिए, लगे रहिए। JE CLASSES Meerut परिवार आपके उज्जवल और शानदार भविष्य की शुभकामनाएं आपको देता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।